नमस्कार, आज हम लोग शरद जोशी के जीवन काल का अध्ययन करेंगे। शरद जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में 21 मई 1931 को हुआ। उनका बचपन कई शहरों में बीता। कुछ समय तक सरकारी नौकरी में रहने के बाद उन्होंने लेखन को ही अपनी आजीविका के रूप में अपना लिया। इन्होंने आरंभ में कुछ कहानी लिखी, फिर पूरी तरह व्यंग लेखन की ही कला में उतर गए। इन्होंने व्यंग लेख, व्यंग उपन्यास, व्यंग कॉलम के अतिरिक्त हास्य व्यंगपूर्ण धारावाहिक की पटकथा और संवाद भी लिखे। हिंदी व्यंग को प्रतिष्ठा दिलाने वाले प्रमुख व्यंग्यकारों में शरद जोशी भी एक हैं। उनकी मृत्यु 5 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को मुंबई में हो गई। शरद जोशी की प्रमुख व्यंग कृति इस प्रकार है: परिक्रमा, किसी बहाने, जीप पर सवार झिल्लियाएं, तिलिस्म, राह किनारे बैठे, दूसरी सतह, प्रतिदिन। दो व्यंग नाटक भी हैं, अंधों का हाथी और एक था गधा। एक उपन्यास है मैं मैं केवल मैं, सिर्फ कमल मुख बीए। शरद जोशी की भाषा अत्यंत सरल और सहज थी। मुहावरों और हास्य परिहास का हल्का स्पर्श देकर उन्होंने अपनी रचनाओं को अधिक रोचक बनाया। धर्म, अध्यात्म, राजनीतिक, सामाजिक जीवन, व्यक्तिगत आचरण कुछ भी शरद जोशी की पैनी नज़र होती थी। इन्होंने अपनी व्यंग रचनाओं में समाज में पाई जाने वाली विसंगतियों को बड़े ही बेबाक रूप से चित्रित किया। पाठक इस चित्रण को पढ़कर चकित हो जाते थे और बहुत कुछ सोचने के लिए भी विवश हो जाते थे। आज हम लोग शरद जोशी के जीवन काल का अध्ययन कर रहे थे। यह वीडियो आप New Education Point के तरफ से देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।